हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूँ आर्यन, आपके favourite YouTube channel AIMS SCIENCE CLASSES पर। और हम आज बहुत ही केमिस्ट्री की इम्पोर्टेंट रिएक्शन जो कि कार्बोनिल कंपाउंड देते हैं, एल्डिहाइड और कीटोन देते हैं, उसके बारे में अध्ययन करेंगे। एल्डोल कंडेंसेशन। तो इसमें एल्डोल फॉर्म होता है और फिर वो कंडेंस होकर के एल्किन देता है। तो हम देखते हैं, अब अपना वीडियो शुरू करते हैं एल्डोल कंडेंसेशन। तो कार्बोनिल कंपाउंड के जो एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन है, इसके अंदर अपन देखेंगे फर्स्ट एल्डोल रिएक्शन। तो टू स्टेप में है एल्डोल रिएक्शन, फिर उसका कंडेंस होता है। तो एल्डोल रिएक्शन जो है उसमें in the aldol reaction two molecules of aldehyde और कीटोन रिएक्ट विथ ईच अदर, एक दूसरे से जब अभिक्रिया करते हैं in the presence of base, तो बेस की उपस्थिति में form a beta hydroxy carbonyl compound. Beta hydroxy carbonyl compound का निर्माण होता है। बीटा हाइड्रोक्सी इसलिए कहते हैं क्योंकि बीटा कार्बन के ऊपर ओ एच समूह, हाइड्रोक्सिल समूह जुड़ा हुआ होता है, इसलिए इसे बीटा हाइड्रोक्सी कार्बोनिल कंपाउंड कहते हैं। तो द एल्डोल रिएक्शन में जैसे ये आपका C H three C double one H acetaldehyde है, ये क्षारक की उपस्थिति में, बेस के ऊपर से ओ एच माइनस के प्रेजेंस में, एच टू के प्रेजेंस में बीटा कार्बन के ऊपर ओ एच ग्रुप ऐड हो जाता है और नया कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड जो है यहाँ फॉर्म होकर के beta hydroxyl carbonyl compound form होता है और प्रोडक्ट के रूप में थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटेनल फॉर्म होता है। तो एल्डोल रिएक्शन में the mechanism of aldol reaction occur in the three step. तो एल्डोल रिएक्शन की जो मैकेनिज्म वो थ्री स्टेप में कंप्लीट होती है। फर्स्ट स्टेप में हम देखेंगे formation, formation of nucleophilic enolate. तो आपका जो बेस है ओ एच माइनस, ये जब एच टी एल डी से रिएक्ट करता है तो ओ एच जो है अल्फा कार्बन के ऊपर अटैक करके जुड़ता है और अटैक करने से इसमें जो रेजोनेंस होता है, रेजोनेंस से स्टेबलाइज इनोलेट फॉर्म होता है, जो कि आपके C H three C H two double bond C O H form में कन्वर्ट होकर एच टू मॉलिक्यूल को रिमूव करता है। तो फर्स्ट स्टेप में the base remove a proton from the alpha carbon to form a resonance stabilize enolate. Step second की अपन बात करें तो स्टेप सेकंड में न्यूक्लियोफिलिक एडिशन एंड प्रोटोनेशन होता है, न्यूक्लियोफिलिक का ऐड होता है और प्रोटॉन ऐड होता है। तो इसमें हम देखेंगे कि C H three C H जो सी एच ओ है, इसमें C H two C double bond O H जो अभी फॉर्म हुआ है, जब इसका कार्बन कार्बन पर अटैक करता है तो कार्बोनिल ग्रुप का ऑक्सीजन के ऊपर ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन जाते हैं तो उससे ओ एच ग्रुप जाकर वहाँ पर जुड़ जाता है। तो इसमें न्यूक्लियोफिलिक अटैक होता है और नया कार्बन कार्बन बॉन्ड फॉर्म होता है। और इस प्रकार से इसमें the nucleophilic enolate attack the electrophilic carbonyl carbon of another molecule of aldehyde, thus forming a new carbon carbon bond. This join is the alpha carbon of the aldehyde to carbonyl carbon of a second aldehyde. Protonation of the alkoxide in step 3 form the beta hydroxy aldehyde. तो बीटा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड फॉर्म होता है। तो एल्डोल रिएक्शन में हमने देखा कि the aldol reaction is reversible equilibrium, यानी रिवर्स होती है, वापस ये रिएक्शन रिएक्टेंट जो है प्रोडक्ट में, प्रोडक्ट रिएक्टेंट में चेंज होते हैं। So the position of the equilibrium depend on the base and the carbonyl compound. Base और कार्बोनिल कंपाउंड के ऊपर इक्विलिब्रियम जो है सामने जो है डिपेंड करता है। OH is the best typically used in a aldol reaction, although with OH only a small amount of enolate is formed. This is approximate because the starting aldehyde is needed to react with the enolate in the second step of the reaction. जो अपन ने देखा सेकंड स्टेप के अंदर, aldol reaction can be carried out with either aldehyde or ketones. With aldehyde the equilibrium usually favor product, but with ketone the equilibrium favor the starting materials में यूज होता है। However, there are way of driving the equilibrium to the right. तो इस प्रकार से कार्बोनिल कंडेंसेशन रिएक्शन हुई। फिर बात करते हैं अपन एल्डोल रिएक्शन के अंदर। Recall the character reaction of aldehyde and ketones. तो ये एल्डिहाइड और कीटोन के लक्षणों को प्रेजेंट करता है और इस न्यूक्लियोफिलिक एडिशन, ये एक प्रकार से न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन का प्रकार है। An aldol reaction is a nucleophilic addition in which an enolate is the nucleophile. तो इनोलेट हमेशा आ रहा है कि न्यूक्लियोफाइल के रूप में होता है। तो देखा न्यूक्लियोफिलिक एडिशन जनरल रिएक्शन में C H three C H double bond O, यानी जो एल्डिहाइड है जब इस पर इस कार्बन में न्यूक्लियोफिल एन यू, न्यूक्लियोफिल का मतलब होता है जिस जो इलेक्ट्रॉन धनी हो, यानी इलेक्ट्रॉन रिच कंपाउंड्स न्यूक्लियोफिलिक होते हैं। ये कार्बन पर अटैक करेंगे, कार्बन पर अटैक करने से ऑक्सीजन का डबल बॉन्ड जो है ऑक्सीजन पर चला जाता है, जैसे C H three C H nucleophile उससे एड ऑन हो जाता है। इनोलेट इज द न्यूक्लियोफाइल. अब इसमें जो इनोलेट फॉर्म हो रहा है ये न्यूक्लियोफाइल है और इस न्यूक्लियोफाइल के अंदर अपन जब नेक्स्ट देखेंगे कि C H three C double bond H जब C H two C double bond H से न्यूक्लियोफाइल सब अटैक करता है वापस से, तो आपका C H three C O H C H two C double bond O H form होता है। तो इस प्रकार से अपन देखेंगे कि एल्डिहाइड और ketone react by nucleophilic addition in the aldol reaction and enolate is the nucleophile that adds to the carbonyl group. तो अपन ने देखा कि one molecule of propanal become a enolate and electron rich nucleophile. जो न्यूक्लियोफाइल हमेशा इलेक्ट्रॉन रिच होता है। One molecule of propanal serve as the electrophile because its carbonyl carbon is electron deficient. तो कार्बोनिल कार्बन जो है इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट होता है, इसमें कमी होती है इलेक्ट्रॉन्स की, यानी इलेक्ट्रोफाइल की तरफ बिहेव करता है। A second example of a aldol reaction is shown with propanal as the starting materials. The two molecules of the aldehyde that participate in the aldol reaction react in opposite way. तो देखा अपन ने OH जो है C H three C H two C double bond O H. पहले अपन ने एथेनॉइक जो आपका एथेनॉल है उसका देखा, आपके बार अपन प्रोपेनॉल का एग्जाम्पल लेकर देखते हैं वो कि वो रिएक्शन है। तो प्रोपेनॉल के अंदर भी वही आपका ओ एच न्यूक्लियोफिल के रूप में अटैक करता है, इनोलेट फॉर्म होता है, इनोलेट जो है न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव करता है और बिहेव करके नया कार्बन कार्बन बॉन्ड फॉर्म करता है और इस प्रकार से वही बीटा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड प्राप्त होता है। तो एल्डोल रिएक्शन में, जनरल एल्डोल रिएक्शन में तो क्या होता है, R C H two C double bond O H और C H two R C double bond O H. तो ज्वाइन दिस दो कार्बन एक, एक दूसरे से जुड़ते हैं ओ एच के प्रेजेंस में, क्षार के प्रेजेंस में, तो बीटा हाइड्रोक्सी यानी बीटा कार्बन के ऊपर ओ एच समूह जुड़ जाता है। तो this example illustrate the general feature of the aldol reaction. The alpha carbon of one carbonyl component become bonded to carbonyl carbon of the other components. तो the aldol reaction dehydration of the aldol product. तो जब एल्डोल प्रोडक्ट जो अपना प्राप्त हो रहा है इसका डिहाइड्रेशन होता है, एच टू मॉलिक्यूल जब बाहर निकलता है तो एल्किन फॉर्म होती है। तो under the basic reaction condition the initial aldol product is often not isolate, instead it lose the element of H two O from the alpha and beta carbons to form an alpha beta unsaturated carbon compounds. तो हमेशा ध्यान रहे कि एल्डोल कंडेंसेशन का लास्ट कंडेंसेशन होने के बाद जो लास्ट प्रोडक्ट फॉर्म होता है वो B alpha beta unsaturated carbonyl compound होता है, क्योंकि अल्फा और बीटा कार्बन के ऊपर डबल बॉन्ड आ जाता है, इसलिए इसको अपन अनसैचुरेटेड कहते हैं। अनसैचुरेटेड का मतलब डबल बॉन्ड। कार्बोनिल इसलिए बोलेंगे क्योंकि इसमें कार्बोनिल ग्रुप फिर भी रहता है, एल्डिहाइड और कीटोन ग्रुप।
तो देखिए जैसे C H three double bond O H acetaldehyde है, ओ एच के प्रेजेंस में आपका बीटा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड फॉर्म हुआ। ये बीटा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड जो है में से जब एच टू रिमूव होता है तो अल्फा और बीटा कार्बन के मध्य डबल बॉन्ड फॉर्म हो जाता है, इसलिए इसको alpha beta unsaturated carbonyl compound भी कहते हैं। इसी तरीके से यदि सी एच थ्री ग्रुप की जगह यदि बेंजीन रिंग लगा दी जाए तो एसिटोफिनॉन फॉर्म हो जाता है। एसिटोफिनॉन भी जो है आपका ओ एच के प्रेजेंस में, एच टू के प्रेजेंस में बीटा हाइड्रोक्सी कीटोन फॉर्म करता है, जो कि आइसोलेट नहीं हो पाता और एच टू रिमूव करके ये ई और जेड आइसोमर फॉर्म करता है। तो कार्बोनिल कंडेंसेशन रिएक्शन हुई है। तो अब देखते हैं अपन एल्डोल रिएक्शन में, an aldol reaction often called an aldol condensation. तो एल्डोल होने के बाद ये कंडेंस होती है, इसलिए इसको अपन कंडेंसेशन कहते हैं। तो कंडेंसेशन में beta hydroxy carbonyl compound that is initially formed lose H two O by dehydration, H two O को निकाल करके डिहाइड्रेट होता है। तो condensation reaction is one is which a small molecule in the case H two is eliminated during the reaction. It may or may not be possible to isolate the beta hydroxy carbonyl compound under the conditions of the aldol reaction. When the alpha beta unsaturated carbon compound is further conjugated with a carbon carbon double bond or a benzene ring. जैसे अपन ने दूसरे रिएक्शन में देखा, elimination of H two spontaneous and the beta hydroxy carbonyl compound can not be isolate, form नहीं हो पाता है। तो एल्डोल रिएक्शन में अपन ने देखा जैसे मैकेनिज्म देखा dehydration of beta hydroxy carbonyl compound with base. तो देखिए जो अल्फा बीटा जो आपका हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड है, जिसमें बीटा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड फॉर्म होता है एल्डोल कंडेंसेशन में, ये सबसे फर्स्ट जो है ये कार्बन का डबल बॉन्ड है, हाइड्रोजन यहाँ से रिमूव होता है, रिमूव होने से कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड फॉर्म होता है, ओ एच के ऊपर इलेक्ट्रॉन जाते हैं, जिससे कि एच और ओ एच मिलकर के एच टू के रूप में मॉलिक्यूल्स बाहर निकाल देता है, जिससे एक नया पाई बॉन्ड फॉर्म होता है और नया पाई बॉन्ड फॉर्म होने से रेजोनेंस स्टेबलाइजेशन आइसोलेटेड होते हैं। तो इस प्रकार से alpha beta unsaturated aldehyde form या कीटोन फॉर्म होते हैं। तो base remove a proton from the alpha carbon thus forming a resonance stabilized enolate. और सेकंड स्टेप में अपन देखेंगे कि the electron pair of enolate form the pi bond S O H eliminated. तो the mechanism of dehydration consist of two step, deprotonation form follow by loss of O H. तो ओ एच भी यहाँ से बाहर निकलता है और प्रोटॉन भी बाहर निकलते हैं, इसलिए डीप्रोटोनेशन भी कहते हैं इसको।
फिर बात करते हैं अपन क्रॉस एल्डोल रिएक्शन। तो क्रॉस एल्डोल रिएक्शन में अपन देखेंगे sometimes it is possible to carry out the aldol reaction between two different carbonyl compound. यदि समान प्रकार के एल्डिहाइड या कीटोन रिएक्शन में भाग लेते हैं तो एल्डोल कंडेंसेशन होती है, और यदि दो या दो से अधिक प्रकार के एल्डिहाइड या कीटोन आपस में रिएक्ट करते हैं तो उस एल्डोल रिएक्शन को क्रॉस एल्डोल रिएक्शन कहते हैं। तो इसमें ये डिफरेंस है, सेम हो तो एल्डोल, और यदि दोनों एल्डिहाइड या कीटोन डिफरेंट हो तो क्रॉस एल्डोल रिएक्शन होती है। Such reaction are called cross और मिक्स एल्डोल रिएक्शन। जैसे C H three C double bond H O H के प्रेजेंस में C H two C double bond H form करता है, और टू डिफरेंट एनोलेट में जैसे C H three C H two C double bond H O H से यहाँ पर इनोलेट फॉर्म होता है, तो अपने पास में दो डिफरेंट टाइप के इनोलेट फॉर्म होते हैं। अब ये डिफरेंट टाइप के इनोलेट जो है चार प्रकार के फोर डिफरेंट प्रोडक्ट फॉर्म करेंगे। यदि सेम करते हैं तो सेम प्रोडक्ट, और यदि आपस में रिएक्ट करके डिफरेंट टाइप करते हैं तो टोटली फोर प्रकार के इसमें एल्डोल से ये रिएक्शन प्राप्त होती है, प्रोडक्ट प्राप्त होता है। तो when two different aldehyde have alpha hydrogen, a cross aldol reaction is not scientifically used. तो क्रॉस एल्डोल रिएक्शन में अपन ने देखा जैसे बेंजीन एक के साथ बेंजीन लेते हैं कार्बन में, एक के साथ सी एच थ्री ग्रुप लेंगे तो अल्फा हाइड्रोजन जो इसके दिख रहे हैं अपन को, तो C double bond H C H three C double bond H O H के प्रेजेंस में रिएक्शन कर रहे हैं, तो only this component can form an enolate form हो रहा है यहाँ पर। इसको इनोलेट फॉर्म जो हो रहा है इसका मध्यवर्ती यहाँ पर फॉर्म हो रहा है, जो कि आपके अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड एल्डिहाइड या कीटोन देते हैं। तो इसमें देखो अल्फा बीटा कार्बन के मध्य डबल बॉन्ड फॉर्म हो रहा है। तो when only one carbonyl component has alpha hydrogen, such case often led to the formation of only one product, only one product हमको प्राप्त होगा। तो cross aldol are synthetically useful in two different situation. First, when one carbonyl component has essentially acidic alpha hydrogen, तो अल्फा हाइड्रोजन होनी चाहिए। These hydrogen are more readily removed than the other alpha hydrogen atoms. As a result, the beta dicarbonyl compound always become the enolate component of the aldol reaction. इस जनरल रिएक्शन की अपन बात करें तो आर और आर आर जो है इसके जो एल्किल ग्रुप है जो कि डिफरेंट भी हो सकते हैं, सेम भी हो सकते हैं। अब ये जो है रिएक्ट कर रहा है जहाँ पर वाई और जेड एसिटेट ग्रुप हो सकता है, एल्डिहाइड ग्रुप हो सकता है, कीटोन ग्रुप हो सकता है, साइनाइड ग्रुप हो सकता है। एनओएथलेट के प्रेजेंस के अंदर यहाँ पर नया कार्बन कार्बन बॉन्ड फॉर्म होता है, डबल बॉन्ड फॉर्म हो जाता है। जैसे एग्जांपल के रूप में बेंजी एल्डिहाइड लेते हैं तो बेंजी एल्डिहाइड से इस प्रकार से डाईमेथिल मेथनोएट के प्रेजेंस में ये प्रोडक्ट हमको प्राप्त होता है।
तो ये एक प्रकार से क्रॉस एल्डोल रिएक्शन के प्रकार हो गया। तो figure 24.2 below show the step of the cross aldol reaction between diethyl malonate and benzaldehyde. In the types of the cross aldol reaction, the initially beta hydroxy compound always lose water to form the highly conjugated product. तो इसमें अपन देख the aldehyde is the electrophile. Aldehyde क्या है यहाँ पर इलेक्ट्रोफाइल है, जो कि आपका C H two C double bond E T H जो आपका न्यूक्लियोफाइल से रिएक्ट कर रहा है और product the beta di carbonyl compound form कर रहा है इनोलेट आयन किसे। जो इनोलेट आयन यहाँ फॉर्म होता है ये यहाँ पर आइसोलेट नहीं हो पाता और एच टू मॉलिक्यूल को त्याग करके यानी <clears throat> कंडेंस होकर के अपना प्रोडक्ट देता।